अब हमारे पास एक function है f of x is equal to cot 7x और हमें इसका derivative लेना है तो f of x का derivative हो जाएगा आपका f prime of x which is equal to d by dx of cot 7x तो सबसे पहले तो हम यह देखें कि cot अगर simple cot x होता तो इसका तो derivative आपके पास हो जाएता minus cos x square x तो यहां पे cot की power 7 तो हम इसको सबसे पहले इस तरह लिख सकते हैं cot x whole power 7 cot x whole power 7 और cot 7x इन दोनों का एक ही मतलब होता है तो यह जो है हमारे पास directly differentiate तो नहीं हो सकता यानि कि इसके उपर हम direct power rule apply कर दें तो हम इसके लिए क्या करते हैं कि supposition कर लेते हैं कि whole power में जो भी चीज होगी हम इसे u suppose कर लेंगे तो आपने cot x को जो है वो यू suppose कर लिए तो आपका f prime of x हो जाएगा d by dx of u to the power 7 तो हमारे बास जो power rule है power rule क्या होता है d by dx of x to the power n is equal to n times x to the power n minus 1 तो यह rule हम यहाँ पर apply कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर यह दोनो variable same होने चाहिए यहाँ पर u है और यहाँ पर x है एक यहाँ पर बावर seven तो हम इसके लिए क्या करते ही चैन रूल अपनार कर आचेकर देचरानो जाए government आपड़ो 마्यारी धाने हैं तो यहाँ पर धावर 5 नाई पर देचरान यहाँ पर दोनार हो जाए तो यह यहाँ आपका चेन रूल आपड़ा है आप यूगी पावर 7 है और यहां पे डी यू है इसका मतलब है कि हम यहां पर फॉर्मूला अपलाए कर सकते हैं पावरूल वाला तो पावरूल वाले फ lolol इसके अबनay इसके बाद डिभाय डिए ' हचाध इसको सिंप्लिफाइगं यह हो जाएगा पाबहर है? और कॉट X का डेरिवेटिव होता है, माइनस को सैक स्कॉायर एक्स, इसको फर्दर सिंप्लिफाय करेंगे, तो हो जाएगा, माइनस सेवन, यू तू दी पावर सिक्स, को सैक स्कॉायर एक्स, माइनस सेवन, अब ये इस यू की जगा, हम यू की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, जो कि आपकी है, कॉट X, कॉट X to the power 6, को सैक स्कॉायर एक्स, माइनस सेवन, ये कॉट X की पावर 6 है, तो हम चाहें तो इस 6 को यहाँ पर भी लिख सकते हैं, तो जाएगा, कॉट 6 X, को सैक स्कॉायर एक्स, ये जो कॉट्चन है, ये हम चेन रूल के जरीए भी सॉल्व कर सकते हैं, इस कॉट्चन को जो हम चेन रूल के जरीए भी सॉल्व कर सकते हैं, और डारेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं, तो अब डारेक्ट जब हम सॉल्व करेंगे, तो इसको कैसे करेंगे कि हमारे पास जो है वो हमें derivative लेना था f' of x is equal to d by d x of cot 7x सबसे पहले तो यह हो गया d by d x of cot x to the power 7 अब यहाँ पे होल पे हमारे बास power लगी भी है तो हम power rule apply कर देंगे तो power rule के साब से जागा 7 और ब्रैकेट में जो भी चीज है वो as it is आजाएगी हमारे बस और पावर में से 1 माइनस हो जाएगा जैसे हमने उपर आपको power rule बतायता है तो यह power rule को हम डायरेक्ट भी apply कर सकते हैं और इसके बाद जो है हम इसको multiply कर देंगे cortex के derivative से जो भी चीज आपकी ब्रैकेट के अंदर होगी पूरी की पूरी उसके हम derivative से जो हम इसको multiply कर देंगे इसको simplify करेंगे तो यह हो जाएगा आपका 7 कोट एक्स की पावर 6 है यह simplify होगे हो जाएगा आपका कॉर्ट 6 एक्स को सैक स्कॉएर एक्स तो इस question को हम डारेक्ट भी solve कर सकते हैं और chain rule से भी solve कर सकते हैं